नमस्कार टीवी टॉंटी न्यूज़ पर प्रमुक खबरें आप अपने छेत्र की देख रहे हैं मैं हूँ आपके साथ असोग बर्मा आईए रूबरू कराते हैं आपके छेत्रों की तमाम खबरों से इस खबर के प्रायोज़क है प्रवांचल मशिनरी अजेंसीज आधेकरिद विक्रिता जहां आपको मिलेगा किरलूस के रोप्रकास जेनरेटर के साथी सेंचुरी प्लाइबूट, माइका वा हाड़वेर के सभी सामान हमारा पता है नरावली तनस्क सोरूम और नकरपाली का स लोकास्ता के महापर वाच्छट के दूसरी दिन चटवरती आज के दिन खरना का तिवहार मना रहे हैं लगर पंचाइट वासपास के ग्रामिट चेतरों में सुबह से खरना पूजा के रहुनक देखने को मिल रही है खरना पूजा के आउसर पर छटवरतियों ने सुबह में गंगा अस्तनान किया और दोपर से खरना का परसाद खीर पूरी और रोटी बनाने में चुट गई है लगर पंचाइट समयत अन्य ग्रामिन लाकों में फल मंड़ित सचकर तयार है बाजार में तरह तरह की फलों को सजाया गया है जो फल इस सीजन में देखने को नहीं मिलते हैं वा फल भी दुकानों पर उपलब्द है मिट्य से बने वरतन तथा बस से बना डाला और सुब की भी खुब विक्री हो रही है आज की दिन खरना के उसर पर चट परती खेर रोटी पूरी का परसाथ बनाती है उसके बाद उस परसाथ को भगवान को चढ़हा जाता है और पूजा की चाहती है फिर छटबरती प्रसाथ गरन करते हैं इसके बाद 36 घंटे का नेरहार बृत सुन होलता है खरनापुजा के दोराण प्रसाथ बनाते हुई छटबरती मा छटबरती curric बर्ता की बिर्थ करते हैं और छटबरती मा गलों हम लोगों की सारी मौनोकामना पूरी करती ते हैं इंगर सहित विभिन प्रकार के फल दुकानों पर सजाए गए हैं और लोगों को अच्छी विक्री की उम्मीद भी दिखाई दे रही है अब यहां बहुत सारे प्रकार के फल हैं जिसमें जूजू ने फल मतलब इसमें देखने हो आपको मिलेंगे जैसे राम फल हो गया चीजन में छट पूजा में के वल देखनों को अक्सर मिलता है यह चट पूजा के बाद यह देखाते हैं मतलब आता है यहां जो अवेलेवल हो पाता है जिसके हम लोग यह सिल करते हैं और इसके कश्मों की डिमांड भी बहुत रहती है और जैसे मैं आपको दिखा सकता हूं कि यह देखिए आम आता है बाहर से जो केवल इसी साइम समय देखने को मिलता है ठोड़ा महेंगा भी अवेलेवल हो पा पर्दिप कुमार सोनकर अत्रोलिया बयार कि प्रकार के प्रकार पाइनाफल कलिंगर खर्भूजा पाइया पेरू मुसंभी कलिंगर अपने आफल क्या है राम फलाय है अलमान फलाय सीता फलाय है लीची मैंगों पांच वर्ड अपकी बार दुपान दारी क्रेशे चल रही है कैसे आरे पुरसी मैलाए यह नंबर यह नंबर को आपको कोई समय स्था नहीं है आपका चोड़ेला सोंकर कहा दुपान है आपकेसरी सिंचौग पर याप फलाय कितने बारायटी दुपान है आपके बहुत से म लगते हैं लेकर लोगों को जाघरू करने के लिए सद्वार को सदर ग्यांटेंदु गुपता निमदाता जाघरूता लेली गुहरी चन्री दिखाकर रवाना किया लेले क्लेक्टेट शचत्र होते हुए नकर के विभीन मार्गों से घुमते हुए वापस तैसिल पहुंच थे सभी ने आम लोगों को अपना नाम वोटर लिस्ट में जुड़वाने के लिए प्रेडित किया खासकर रिवाओं का नाम जो एक जनवरी 2024 को 18 वर्स की उमर के हो जाएंगे उनको विसेस दोर पर पहली बार अपना नाम जुड़वाने के लिए जाघरू क्या क्या इस त अभी नवजवानों से युवाओं से अपील करना चाह रहा हूं कि अपना नाम वोटर लिस्ट में जाके जितने लोग 18 साल के हो गए हैं जाके नाम बढ़ाएं और देश में मद्दान का हिसा बने और भारत को समरीद होने में अपना योगदान दे गाओं में क्या संदेश जाके जाके जाकर के मद्दाता सुचे में अपना नाम बढ़ाएं और समरीद भारत होने में अपना योगदान दे गाओं में किसोरी के साथ शिटखानी करने के आरूपे को पवाई पुलिस ने गिरपतार किया है ये कामयाभी पुलिस को एसपी की निर्देश पर मिली है भी पक्षी आनंद पुत्र मुनिलाल निवासी क्राम मेरपूर धाना पवे जनपत आजम करद्वारा वादने की पंद्रा बर्से पुत्री को किराने की दुकान पर हाथ पकड़ना असलिल हरकत करते वे शटखाने की गई त्यता जान से मारने की धंकी दी गई इस समद में पुलिश ने मुकादमा पंकित कर भी बिचना प्राराम की और आज पुलिश ने उसा भी उक्तु की अफ़तार कर लिया जो कि सोरे के साथ शटकाने करने का आरोपी था चटके पाउर परो को देखते हुए पूरी त्यारी कर ले गई है जर्मपत की जिला पंचायत राज अधिकारी के गादिस की उक्रम में विकास खंड में ग्राम पंचायत में हाट बाजार में जहां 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 नदी है जहां तलाबे जहां पोखरा है वहां वहां ग्रामर सफाई करमचारी त्वारा जो रुषूरों से सफाई किया गया है और करीब पूरी तैयरी कर ले गई है ग्रामट सफाई करमचारी संग के साथियों द्वारा घाट घाट पर सुक्चता अभियान चला गया टॉली बनाकर ग्राम इरी सफ़ाई करम चारीों दोरा साफ सभाई किया रहा है अपने कर्दबियों करने रिवान करते होँ सरकार के आदिशा मुशार जग़े साफ सभाई करते हुए सभाई के प्रतील लोगों को जाखरो किया गया संचाही रोक्ताम जेंतन के तब चुक्षता अभियान चलाया गया अठार नॉम्बर देश को ग्राम पंचाथ आसापूर में बाजबे घाट पर बेदी के आसपास तमसा न देके किनारे सम्मानित साथियों दोरा सफाई किया गया आज की सब अभियान में जिलाद देक्षी पी आदो जिलाव पादेक्ष कुलाब चरुतिया मेडिया प्रभारी बलाका देक्ष्रमिस कुमार यादो स्रीराम यादो अतुल कुमार आद लोग मौज़ुद रहे कहां पर सफाई हो रही ग्राम पंचाय थासापुर में आज दिनांग 18 नॉवंबर 2023 को बाजपेई घाट पे ग्रामिर सफाई करमचारी जिलाद 10 सीपी आदो अपने साथियों के साथ यहाँ पे साफ सफाई करके सुनिचित करते हुए हाँ अपना पर्चा बता है सीपी यादो जिलाद 10 सफाई करमचारी संग आजमगर छट को देखते हुए कहां कहां ग्रामिर सफाई करमचारी द्वारा साफ सफाई किया जा रहा है दिनांग 29 नॉवंबर को छट पूजा का कारकरम परस्तावित है सरीमान जिला पंचात राज अधिकारी महोदा जी के निदेश के करम में समस्त गराम पंचायतों में जहां अमसा नदी का किनारा हो ओखणा हो सफाई कमचारीों की टोली बनाकर साफ सफाई सुनचित की जा रही है उग निदेश के तहट सरीमान साहग विकास सथकारी पंचायत आररली उमाकान पाठक जी के निदेश के करम में सफाई कमचारीों की टोली बनाकर जगा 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 जहां छट का पूजा वहाँ सब सफाई सुनचित की जा रही है उक निदेश के तहट आज दिनाक 18 नौंबर को सीपी आदो जिलाद्यच, गुलाब चुसिया जिलावपाद्यच, रमेश्चंद बलाकर्द्यच, न्यापंचायत किसुन दासपूर के सफाई कमचारियों के साथ, हासापूर, तमसा नदी के किनारे जो छट बना है, छट के अ जेनपूर पूलिच ने पहुंच कर जाँच की, जानकारी के अनुसार धन्चुला गाउनिवासी बलविर सिंग के खेट में तीन होर्श पावर भी तूट मोटर लगा हुआ था, जिस खेट की सिजाए का कारे चल रहा था, टूबिर से सुकरबार के रातर लगभग 12 जाँच चोरो ने टूबिल का ताला तोड़ कर मोटर चोरी कर लिया, पलविर सिंग ने शनिवार के सुबह 112 नंबर पर डायल कर जेनपूर कोतवाली पर मोटर चोरी की तहरीर दी, जेनपूर कोतवाल विबक पांड़े के निर्देस पर जेनपूर एससाई अनलिन सिंग न जाँ नहीं, यह भी अन्यचोरी की खटनाओं की तरह दव जाती है। इस दोरान जलादिकारी ने महत्यपून प्रकरणों में वहमी संबंदी बिवादों ही तो राजस्वाइम पूलिस की टीम गठित करते हुए तहसिल दिवस माप्त होने के उपरां निकराकरा ने नेकराड कराई जाने के निर्देश दिये। शामिल है। जलादिकाई ने समझत संबंदी तदिकारियों को निर्देशिस करती हुए का कि जिन जिन भी भागों से संबंदी तावेदन पत्र प्राप्त हुए हैं। उसे जल्द जल्शत प्रतिसत ख्रुवक्तायुक्त निस्तारित करना से निस्जित करें। आजमगर के नहरू हाल सभागार में सनिवार को इट भठा आजमगर एसोसेशन की तरफ से बैठक का आयोजन कर अपने विभीन मांगों पर विचार किया गया। और सरकार से इट भठा संचालकों की जरूरत को निया मानुसार पूरा करने की मांगी गई। जनरल सेक्रेटरी ने बताया कि सरकार से इट भठा एसोसेशन की मांगों पर विचार करने कानरोध किया गया है। इसके अलावा यह भी मांग की गई कि जो कोईला की सप्लाई होती वा गुलवत्ता प्रोड़ होने चाहिए क्योंकि इसे पूर्वक जो कोईला की रैक आय थी वा बहुत खराब क्वालिटी की थी और किसी इट भठा संचालक ने उसको लिया ही नहीं। इसलिए और चंदासी और अध्याध्या में ही रह गई। इसलिए सरकार को चाहिए कि जो भी कोईला सप्लाई करना हो वा अच्छी क्वाल्टी का हो। सुन्दे रमाकान सिंग ने क्या जानकारी दी। अच्छे बता दें। कौले को लेकर इसमें जानकारी से है कि क्या है कौले में कोईले को आगाकर सरकार से लाइटमेνच है किपिसीयर से आता है , आया सथ 1 कि इतना खराब आया था कि उसको कोई बठावाला लिया ही नहीं चंदासी का चंदासी बढ़ा और अजुद्या का जुद्या बेटा वो कोई लिया ही फिर मीटिंग प्रदेश में हुई कि भाई कोईले में सुधार परिये तभी हम लेंगे नहीं कुछ मांग भी करना चाहते सरकार एक तरफ से बढ़ते कुछ लाब मेरे मांग तो यही है कि अच्छा कोईला सरकार दे अभी बठाव लेंगे जिश्टी के इसमें मामला है क्या कुछ है नहीं जिश्टी के कोई मामला है अमरित सरोबर परियोजना में चैनित पोखरों को मत्से पालन हित वहाने पोखरों के आवंटन के बिरोद में धर्जनों ग्रामल प्रधान आपको बता दें की ख़बर माटिन गंच से हैं जहां उब जिलादिकारी को एक प्रातना पत्र देते हुए दर्जनों ग्रामल और प्रधान ने कहा है कि ग्राम प्रधान इसलिट मौज़ा आसाड़ा के राज़सुव अभी लेक में पोखरी खाती में दर्ज है जिसमें प्रधान मंतरी की मत्वकंसी उजना अमरित सरुबर का कारी किया जा रहा है जिस पर सरकारी धन का बैभी क्रामसभा द्वारा किया जा चुका है गाउं के कुछ असामाजिक बिक्तियों द्वारा पोखरी का आवंटन मत्स्ते पालन हित करवा लिया गया है जिससे सरकारी धन के आती होगी मत्स्ति अवंटन होते हैं गाउं के में काफी असानती वाक्रोस ब्याप्त हो गया है इस इस्तिती में जन अपेक्छाओं का प्रधान मंतरी की मत्वकंसी उजना अमरे सरोबर के तरिशकर ततकाल से अवंटन द्रस्त किया जाना जनीती में आवस्यक है इस मामले में विले करकर उनकारवाई की मांग किया है क्या कुछ कहा है आपको सुनवाते है अब बच्चे वहां नहाते दोते हैं सिचाहिया सब होती है और अलग नहरों का पानी भी वहां से आके जाता है तुग्रामसभा की पॉकरी है? हाँ जी सर अब बताईए उसमें समस्य सर पट्टा करा लेंगे तो वो सब दिक्कत आ जाएगी कि हमारे गाओं का लोगों को दिक्कत है किसी बच्चे खड़े होने नहीं देगा वहां किसी का पसू भी वहां नहीं जाने देगा से जिसे बिवाद और ज्यादा बढ़ेगा हमारे गाओं तो वह पट्टा कराना चाहते हैं हां जो पक्षी है जो मारे परकास है तो उनने पटा करा लिया हम प्रजासन से निवेदन करते हैं कि पटा तरवायदा जी यह दिपल्ग पटा करेंगे क्या प्रिव नाम क्या है अप लोग एई समस्या है क्या चाहती आप लोग पट्टा कतम हो जाए तो पोखरी की जो इस्तिती थी पहले जो जी साब लोग यूज करते थे तो पहले आसका कभी नहीं हुआ है अच्छा पानी दाना कुल घर बन जाए तो पानी दाना कुल घर बन जाए तो तहां तो आपने प्रातना पत्र दिया है साब को आपका दाए तो क्या बोले इसके पहले भी आप लुग दिया अब यह तर्म नाम अनिये तिनके पट्टा करा देने का पानी बंद कई कौन कहा अच्छा अच्छा मार के जार डाल के लोग आप लोग प्रण बंद कि अच्छी मार जार डाल करके फिर मारा गया तो यह ने करवा के नाम है भी गां कौन सा है आपका असाड़ा तैसील कौन सी है तासील मार्टीन सही है तैसील इसे जंब परद्धान परदनेधी डाक्टर प्रभूहन जी और उसके बाद जो है कि हमारे आच है तारी को पट्टा का लिलामी होनी थी पुखरी का तो उसमें 146 अमरी सरोर का पुखरी थी 146 नंबर 137 नंबर इस पर पत्ती पड़ी थी पर पत्ती डाली गई आप पत्ती को नया तहिल पट्टा कर दिये इना अक शुक्रती कर दिए हैं पपलब करना है तों पत्ती किस पें direkt तसिलदार साब कि आप McKुन रहें कि में चैनित हुआ है उसमें इसको पट्टा ना कराया जाए तो ठीक है उसके बाद भी किये नार तजलार साहब जी प्रदान जी पट्टा ये नहीं होगा अच्छा तो आज आप तो आज आप लोग इसडियम साहब को प्रत्न पत्र दिये हैं इस अपने क्या कहाई सम्द्द इसमें उसको निलामी से बाहर कर दिया जाएगा जो पूरों में हो चुका उसका अब वो कहीं है कि कोट के बाद बदाएंगी अभी आप लोग इसमें चाहते क्या हैं अभी उसको चाहते हैं कि 137 गाट असंका 146 गाटा संका जो कत्ती पढ़ी है उसको निरस्ट करके पट् पूरे पाने को होल्ड करेगा ना जी इसलिए हम आये हैं कि हमारा किसी तरह के आपत्ती के लिए चेतारी के आपत्ती थी आपत्ती पढ़ गई अब इस पर आपजेक्ट जो है आवंटन नहीं किया जाएगा लेकिन बाद में चुपके सी आवंटन कर दो पानी जाता है पुरा और उससे सीचाई होती है जी और पसूच नहाते हैं कल जो होगा तो लोग ना सीचाई करने देंगे ना पानी ले जान फानने देंगे सीचानों के लिए भी दिक्कत होगी आम दूंता के लिए जान जैनवर का भी मसला है जी जथाई का विस्तालं किया घ्याया है उस पुरे को आप लोग यूज करते थे मुछयात में सीचाई के लिए ज्वागं नहाने के लिए आप चाहते हैं कि पट्राइक अब भी आप भी चाहते हैं कि नाप भी चाहते हैं कि अब भी आपका हमारा नम मुहम्मद कामील दूरा के आरके ने तरत में अपरादवा प्रावियों पर नियंतर हिट विलाजार अभियान के तहट आज बर्दय पुलिश ने बड़ी कामियावी हांसिल की है बर्दय पुलिश ने साधी का जहांसा देकर दूसकर्म करने के आरूपी को गिरफ़तार किया है बर्दय पुलिश की घटना के बारे में आपको बता दें कि 9 नमबर को वादनी मुकदमा द्वारा थानास्थानी पर सुचना दिया गया विपक्षी अनिल सरोज पुतर के सो सरोज साके निरनी थाना बर्द आजम गड़तवारा पुड़िता के साधी का जहांसा देकर शारिक शंबन बनाया गया लेकिन साधी करने से मना किया गया कि संबन में थाना स्थानी पर मुकदमा पंस्generation किया गया और पुलिस ने आजुसे कि रिप्तार करने में श襪लता हमासिल की है आगामी छटपूजा के मदिनजर थाना प्रभारी महराज कंज केके कुपता ने पूरी थाना शेतर के पंजेकरित छटखाटों का प्रमण किया और सुरधालों की सुरक्षा बोस्ता का जाजा भी लिया अपने दिरक्षण के दौरान थाना परभाईर ने ग्राम पंचायतों के के प्रधान के साथ बैठा किया तेथा घाटों पर आने वाले स्रधालों के संख्या के बारे में जानकारी ली और इससे जुड़े सुरक्षा संसादनों के बारे में भी जानकारी ली थाना परभाई ने शुतर की कोल 18 पंजी करित छट खाटों पर सुरक्षा के देश्ची से प्रशासन द्वारा जारी काइड लाइन के अनुशार सुरक्षा बहुस्ता करने का निर्देश दिया उन्होंने निर्देश भी बताया कि प्रटेश खाटों पर गहराई से परेश चिछले भागता था तक रसी बात कर उस पर गुबारा लगवाने के साथ साथ जूब की बहुस्तावर चार से पांच गोट खोल गोता खुरम अच्छे तराक की टीम गटित किया जाएगी तक कि क किसी भी आपात काल स्वी निप्टा जा सके और उन्होंने बताया कि उप्रोक्त बहुस्ता के साथ साथ प्रदेख घाटों पर प्रहाप्त पुलिस पल्गी भी बहुस्ता की जाएगी विद्याले के संबाद कारकर में पहुँची कैसर गंज के सांसद बरेजबोसरन सरण सिंग बच्चों को दिया सफलता का मूल मंत्र पतादे की सनिवार कुछ शेत्र के बलू बिल्स पबलिक स्कूल में आहुचित बच्चों के संग संग संबाद कारक्रम में कैसर गंज के सांसद वकुष्टी महासंग के अध्यक छिबरेजब वूसराण सरण संग पहुंचे जहां सिरो प्रतम माताजे की प्रतिमा पर पुस परपित करके दीप प्रजुलित किया विड्याले के बच्चों बच्चों द्वारा स्वाकत किया गया ततपस्चात आई हुई लोगों ने मालेयर पना कर उनका स्वाकत किया बच्चों से परचे प्राप्त करते हुए सांसद वरेजब वूसराण सरण संग ने बच्चों क सफलता आवल से उसके कदम चुमती है। उन्होंने कहा कि बच्चों का जीवन कुम्हार के बनाए हुए घड़े की समान होता है। सुक्षक इसको मुर्थ रूप देता है। यही छातर आगे चलकर दिस और दुनिया में नाम रोसन करते हैं। बच्चों को पढ़ाई पूरी करने के लिए कटनायों का भी सामना करना पड़ता है। लेकिन इन कटनायों से जो डटकर मुकावला करता है वही अपनी मुकाम को हांसिल कर पाता है। सागर की असंग के लहरों के सामने चट्टान की तरह ख़़ा रहने वाला छातर ही जीवन में सफल होता है। उन्होंने विद्याले के प्रवंदक जितिंदर सिंग को डुडूआ। डिरेक्टर हरसित सिंग को धन्यबाद के अपित किया और कहा कि इस तरह के विद्याले शित्र में मील का पत्तर साबित होते। लगवाग 20 मिनट की शमबाद काड़क्रेम के उपरां सांसित बरेज़ वोस्टरन स्वरान सिंग माहर सी मुसरी दास कितव पुस्तली प्रतम देव बहिरा देव के लिए रवाना हो गए चहराम कथा में शमलित होंगी। आई सुनते हैं कि डाक्टर डार्यक्टर हरसित सिंग ने क्या कुछ कहा। बच्चों को एक सिच्छादी नई सीख बताई। उनके भासड को सुनकर बच्चों में जो उर्जा आई वो काफी सराहनी थी। सांसच जी जैसे जैसे बोलते जा रहे थे बच्चों में उर्जा का संचालन होता जा रहा था और पूरा विद्यालय परसद पुरे उनके भासड की गोज से गोज उठा। हमें सांसच जी का भासड सुनकर हम भासड जी का यहां आपने संस्था में हार्दिक स्वागत वंग निंदन करते हैं और आपका बहुत-बहुत अभार प्रकट करते हैं कि आप अत्रोलिया में हम का आकर हम सबका मान आपने में बढ़ाया। जैसे कि आप लगी अच्छी लगी और आप लोग भी अच्छी लगी उसके बारे में पुलाता है। सांसत जी ने जैसा कि कुछ उपाई से भी बच्चों को बहुत सीख दी नसामुक्त जो मुझे बढ़ा अच्छा लगा कि सांसत जी ने आज की नई पीड़ी को यह सीख दिया कि बच्चों नसामुक्त रहो नसामुक्त रहोगे तो हमारा देश ससक्त होगा और हमारा देश जिस तरह तेजी से आगे बढ़ रहा है पुरे दुनिया में ख्याती बटोर रहा है तुम लोगों के माध्धम से भारत निश्चे थी आने वाले दिनों में पुरे दुनिया पर भारत का ही राज होगा ये लाइन काफी अच्छे लिगी क्यों नहीं क्यों नहीं सांसच जी से मेरी पहले भी बात हो चुकी थी इस विसे पर और जैसा कि सांसच जी जो निर्देश देंगे हम लोग अपने बच्चों को जरूर भेजेंगे यूपी में एक कैसर गर्ज से भाजपास सांसच और भारतिया कुस्ति संग के अध्यक्ष ब्रेजबोसर सुर्ण सिंग का आज आजमगड दौरा हुआ जहां उन्होंने अपनी पाड़ नीची हिलिकाप्टर से आजमगड में प्रिविस किया आजमगड की जेनपुर इस्तित प्राइबेट स्कूल के कारिकरम में समलित हुए और बच्चों को मोटिवेट किया सभा को संभाव दित करते हुए ब्रेजबोसर सिंग ने बच्चों से कहा कि समय का सदोप्यों करें जीवन में आगे बढ़ने के लिए पढ़ाई बहुत चरूरी है बिना मेहनत बिना बढ़ाई कुछ भी संभाव नहीं है यदि आप अपने परिवार का अपने शितर का नाम ओजा करना चाहते हैं तो आपको बहुत ही मजबूती से लगना हो लड़ना होगा वेपरीद प्रसितियों में ही उत्मुनती संभव है बाजबा सांसर्थ बिरजबुसरन स्वरान सिंग ने मेडिया से बात करते हुए पांस प्रदेसों में होने वाले विधान सभा चुनाओ खुले करने भारती जूंता पार्टी को जीत कतावा किया है और कमल के फोलो के खिलने के बात कही है इस मौक़े पर उन्होंने सपाने ता स्वामे प्रुषाद मौरे पर उनके बयानों के भी बातों के उपर उने पागल तहराया है साथी साथ उनके बयानों का कोई मतलब नहीं बताया है और क्या कुछ कहा है सुनिए और एक बच्चे का विकास तब तक नहीं हो सकता है जब तक उन्हें किसी गंदे दोस्तों से बचाया जाए गंदे दोस्तों है और इसलिए मैं जहां जाता हूं कहता हूं कि मैं एक सराबी खोज रहा हूं मैं कहता हूं मैं एक सराबी खोज रहा हूं एक गाजा पेने वाले को खोज रहा हूं एक समय पेने वाले को खोज रहा हूं लेकिन कौन सा सराबी खोज रहा हूँ, मैं वो सराबी खोज रहा हूँ, जो स्वयम अपनी इच्छा से सराब की दुकान पर गया हो, सराब खरीदा हो, और पिया हो कौन सा सराबी, वो सराबी जो स्वयम अपनी इच्छा से सराब की दुकान पर गया हो, सराब खरीदा हो, गिलास में डाला हो, और पिया हो मेरे बच्चों, मेरे माताओं वहनों, मेरे भाईयों, दुनिया के हर सराबी ने, या किसी भी सराबी ने, जब सराब के गिलास को पहली बार हाथ लगाया होगा, तो किसी दोस्त ने ही वो गिलास पकड़ाया होगा इसलिए कि अब बच्चा पैदा कर देना ही, आपका काम नहीं है, आपका काम ये भी है, एडिलिशन करा देना ही, आपकी ड्यूटी नहीं है आपकी ड्यूटी ये भी है, कि हमारा बच्चा किसी के साथ बढ़ता है, जिस बच्चे के साथ बढ़ता है, क्या वो बच्चा ठीक ठाख है यानि, वो स्वामी कुल्जिदार जी ने लिखा है, ढोट गवार सूद्र पसुनारी, ये सब तारन के अधिराएगा है अब कुछ महानभाव है, जिन्हों ने कहें दिया, जो स्वामी जी ने कहा है, तारन अध्लम मारण, नहीं, तारन एक सप्थ है, जिसे आप कह सकते हैं, विरेजी में वाज करना वाज करना, देख लेख करना, ढोट है, देख लेख करना पड़ेगा, कम अध्ली का है, देख लेख करना पड़ेगा, नारी है, देख लेख करना पड़ेगा, बच्चे है, देख लेख करना पड़ेगा, जो लगवार सूद्र पसुनारी, ये सब तारन के अधिकारी मेरे माताओ बहनों, केवल आपकी ड्यूटी पईदा करना और इस्कूल में नाम लिखा देना यहीं कख सीमित नहीं है, इनकी दोस्ती किस से है, किसे होनी चाहिए और किसे नहीं होनी चाहिए आप लोगों की पूरी की पूरी नजर अपने बच्चों पर होनी चाहिए अब बलग सुना है स्वास्त सरीर में ही पूछना हो कोई बात हो तो करिए दोड़ा एक लोग यह बता दीजिए कि जिस तरीके से नाना पाटकर का मामला चल रहा है वो बच्चों को मार दिये थे जो अजब बच्चों की बात कर रहा है सर अच्छा सर एक भारतिय जनता पार्टी मोदी ही अच्छा सर यह बात्य जनता पार्टी मोदी ही अज प्रात्मिक बिद्याले चक विलिंदा पलैनी आजमकर में भारत स्काउट काईड के अधन तरकत प्रात्मिक सतर के बच्चों का जिसे लड़कों को कब तथा लड़कियों को बुलबुल कहते हैं शहीद पागसिंग का पैक सुतंतर दलका ते उते चंद था मौर फलाग बुलबुल सुतंतर दलका रज़त पंक का कैम्प सुला नॉमबर से 18 नॉमबर तक चला जिसका समाफर 18 नॉमबर को हुआ इस कैम्प में कपसे बच्चों को प्रसेक्शन लेडर कब मास्टर शुष्ष ने तथा भठी ने तथा बुलबुल के लड़ी के लड़कियों को जिला फलाग लीडर आजम गर अनीता सालेस दौरा किया गया इस कैम्प में बच्चों को अपने विस्तर की सफाई तथल लगाना बताया गया माता पिता के छोटे छोटे काम में उनकी साहिता करना तथा स्कूल तथा अपने महले में साब सफाई करना बताया गया जो पेरी तीन महीने पहले लगाए थे उनके बारे में जाना तदा तीन महीने में बढ़ते करम में डिरेक्षण के रिपोर्ट के बारे में बच्चों ने बताया उन्हें दस फुल पत्ती का संग्रा करना था उनके बारे में बताया गया मुहले में डाक्टर सेक्षक वकिल समाजिक कारकरता के फोन नमबर नोट करने करके लाने को बताया गया ताकि वसमय आने पर अपने मुहले के लोगों की साहिता कर सके मिट्टी से हस्त कलाश खाया गया कभारत जुगार बताया गया आजमगर में आस्ता के महापर्व छटके आउसर पर जिला यूजिना समीती के सदस्यों ने गुदाम घाट पर साप सफाई किये जिला यूजिना समीती के सदस्यों गुरू टोला अनंदपुरा के सबस्त मुम्मद अबसल वपुजा समीत के सदस्यों दीपु सुनकर उनकी टीम के साथ मिलकर तो लोग आस्ता के महापर्व छटके आउसर पर गुदाम घाट पर साप सफाई वए अन्य बहुस्ता का नरेक् करने को कहा गया सफाई नायक कमल देवा बेबी वा उनकी टीम के लोग मौके पर पहुंचकर दूर्व उस्ता को दूर करने में लागी हुए थे आजमगर सहर से शुठी चंदरबार इस्यू के आस्रम पर पीती दे रात तक प्रवांचल महुच्छो का होचन हुआ वह वरांची के गंगा आरती की तरह यहां पर तमसर आरती का होचन वरांची स्याय ब्रामणों ने विधी विधान के साथ किया इस वरांड विजेपी की शुत्री रात ध्यक सजानन दुराय विजेपी लालगन जिला ध्यक सुरुचपर का सिर्वास्तो प्रवांचल महुच्छो समीद के अध्यक्छी बिने राय समेद अन्यने स्थाने से लेकर बाहर से आएकलाकारों का स्वाकत किया पतादे की तीन दूसी प्रवांचल महुच्छो का शुवारम बुधवार कुप्रदीश के क्रिस्ट मंतरी सुड़ी प्रताप शाही ने चकिनामी खोचपूर में क्रिसी मेला के साथ किया था इसके बाद प्रवांचल महुच्छो समीद की तरब से एक चनपत के दुबारा दुरवासा धाम और ततरी धाम पर तमसा अर्थी पूजन का कारक्रम किया गया था दुरवासा धाम पर तमसा अर्थी की दौरान खुद क्रिसी मंतरी भी मौसूद रहे थे इश्किरम में सुक्रपार की दिर राथ तक चंधरमा रिसी कास्रम पर फ्रुमाचल महतसु सांस्कृतिटि कार्करम का आयोजन हुआ और तमसा नदिव असेलनी नदिव के तट पर तमसा रती पूचन किया इस दुरान चंदर्मारी सियासरव घाट पर सीडियों को दीपक से जगमक कर दिया गया था और पुरा वातारण अत्याद्मिक हो गया था संक्य को ध्वनी और मंतर के उचारण के बीच सभी भाव यहोरों उठी थे रारकेम के समापन पर भीने राम ने सभी कर्शन धरने बात किया इस दुरान आयोजन समीत के राम प्रकास दाय बबलू अलोक राय मंटू निरज डाय मोनू और मिरज जिंग सिहोरा समीत अने लोग मौजुद रहे और उन्हें ने केवल ये एक कारिकर प्रतिकात्मत नहीं मुझे लगता है कि आप अपने माध्यम से हमारी पुरानी धरोहर संस्क्रफी सब्धता और हम अपने नई चीजों की तरफ चका चौज में जाने का प्रत्म करते हैं लेकिन मैंने देखा है कि पुर्वांचल महोसों से आपने कार्मा प्रारम रखिया था और लगाता इस कार्मी को एक बड़ा अंदोलन को रूप में जन्म समर्थन को रूप में परवर्थित दिखाई दे रहा है हम आजमगण के लोग स्वाभाविक तोर्पे विन्यराजी ने कहा है कि मेरे कई रिष्टे हैं दुरिष्टों से बड़ा एक रिष्टा और आपने बनाया है कि दुर्वासा तत्तात्र और चंद्रमा रिशित है हमारी पुरातन परंपरा रही है हम ऐसे मनीश्यों की तप् सफलता के बाद तो कई मिल जाते हैं लोग सफल होने हैं कि दिली से सांसर मुनों तिवारी जी उन्हों ने भी जाना रहा था अधिया कहेश के संतेज हो गई बेकी जनमाउल परहेश हुआ अगर अच्छा लाग लोगता भी बजा देगा हो दो स्वागता आएं आपका गमचा एक और दो सर विधाब दो रहा है आजमगर की महराजगण थाना शित्र की जिले में शित्रफल की लिहास से बड़े शित्रों में से एक है प्रतु आचादी की इतने सालों बाद भी देवारा शित्र जोगी अबादी शित्रफल वब अपराद के मामले में सम्वेत तमसीर माना जाता है तथा महराजगण पुलिस इसका अंतिम छोड़ लगभग 15-25 किलोमेटर दू है यहां का कौश शित्र ऐसा है जहां पुलिस की गारी पहुंच भी नहीं पाती ऐसे में अपराद का बढ़ना आसान हो जाता है और पीड़ितों का 20-25 किलोमेटर चलकर महराजगण थाने पहुंचना काफी कठी ऐसे में समाजिक संगट्णों सहित शुत्र के लोगों के कई सालों के संगट्णों के बाद विगत वर्थ पुलिस चौके के लिए मलापुरवा के पास जमीन चिनितकर आवंटित क्या गया जाता कुछ समाजिक संगट्णों के सहयोग से उस जमीन पर एक बोर्ड भी लग जिसने शुत्र के लोगों में चौके लिद्मार की उमीद भी जगा दि me anci पुलिस चौकी मंद्मार अधिक पुष प्रसासन की उपक्राक्शाथ की लोगों के उम्मीद की मिद्ध kan रहे बता Hard obvious ऎक साल से पूलिस प्रसासन आवफित चमीन पर ना तो कोई दिन्मार ही कर र काफी लंबे समय से आप देख सकते हैं कि पुलिस चोकी दिवारा छेतर में एक पुलिस चोकी अस्थाफित करने की मांग सासन प्रशन से जल रही थी क्योंकि काफी संगर्स किया इसके बाद पुलिस चोकी की जमीन अबंडित हो गई और यहां पे बोड भी लगाए जा चुक की अस्थाई पुलिस चोकी का स्थापना हो जा ताकि देवारा छेतर वासी जो 15 कीले मुटर दूर महराज यन थाने पे जाते हैं उनको वहां भाग दवर से थोड़ा बचत हो और हमारे छेतर में काफी पिछला चेतर है और सर्जू नदी के उस पार सर्जू नदी एक बॉ कमरा दो बैरेक और बन जाता पुलिस वालों को बैठने के लिए केंटीन में जाती तो हम लोगों को दिवारा वासीयों का बहुत बड़ा उद्धार हो जाता मैं शांसर से एई दिवेदर करना चाहूंगा क्रिपिया आप जान दे तो संग्याने लेकर से इसको तब्काल कि हासमगर जन्पत की थाना को तवाली चुतिर से खबर है जहां ग्राम मन्चुबा में घटित हत्या की घट्टा में दो अभ्यूक्त पोलिस पूर्पिर में गिरफदार कर लिया गया है मोटर साइकल बरामत की गई है वो घटना के बारे में आपको जनकार दे दे कि वादी मुकदमा दिनिस कुमार पूतर शुर्गिया श्यामधारी निवासी मन्चुबा थाना कोतवाली आजमगर द्वारा देगे प्रतना पूतर जिसमें वादी के लड़का सुरज जिसके उ आमिर के साथ घरा जाओंगा कुछ तिर बाद दिनिस के फोन करने पर सुर्ग कुमार ने अपने पीदा को बताया कि मुझे आमिर उनके दोस्ति की सुन्दास पूले जा रहे हैं और फोन कट किया तेरह नौमर को तंसाना दी ग्राम का घटा में शौ मिलने पर वादी दिनि कोतवाली पर मंचोबा गाओं के पास पुलिस वा बदमाश को बीच में मुट्बेड हुई है जिसमें मुहमद आमिर नाम के बदमाश के बाए पैर में गोली लगी है वा अंकुष कुमार के दाहिने पैर में गोली लगी है दिनांख 13 तारीक को ककराटा गाओं के पास कुमार उसकी बहन पर गलत नजर रखता था वह वाटसप पर चैट करता था उसके मना करने पर भी वह नहीं माना इसलिए उसने अपने मित्र अंकुष कुमार के साथ मिलकर पहले सुरज कुमार को शराब पिलाई उसके बाद धारदार हत्यार से काट के उसके हत्या कर दी श्रीगरी दौनों को रिमांधितू प्रस्तूत किया जाएगा इन अभियुक्तों के विरुद गैंक्स्ट एक्ट की कारवाई भी की जाएगे मबारक पर पूलिस ने बोड़ी कारवाई करते हुए मुटपड़ी के दौरान 25,000 रुपे इनामिया के दो इनामिय को तस्कुर्ट था करने में सफलता हासिल की है उनकी कब्जे से वे तमन्च वकार्तूस भी बरामत किया गया है पते हाजा रहा है कि इनामिया के दाहिने परिमें गोड़ी लगी है 27 सितमर 23 को प्रभारि नरिप्षक मुबारक पो राजेस कुमार द्वारा और मोदित सुधा गयंग चार्ट के धार के धार पर अभ्युक्त सलीम नट पोत्र जलील और मौम्मद अली पोत्र जलील मौं सुरेंद रियादों पोत्र राम से नहीं निवासी मुईना हुआ थान स्थाना स्थानी पर मुख़मा पंस्क्रिट किया गया था और पूलिस ने आज इन दोनों इनामिया का उत्रस्कार और गंडशर को विद्वत्वार करने में सफलता हासिल की है मामले में स्थाना मुख़मा पर 25,000 के दो इनामी बदमाश कुलिस मुटभेड के उपरांत गिरिफतार करे गए हैं जिसमें सलीम नट नामक बदमाश जो कोपा गंज का रहने वाला है इसके दहने पैर में गोली लगी है यह बदमाश की उपर 6 मुकदमे पहले से थे और इसकी उपर गौकशी जैसे मुकदमे थे दूसरा अभ्यूक संदीब गुपता की भी गिरिफतारी करी गई है वा इसकी उपर 4 मुकदमे है श्री ग्री इन दौन अभ्यूक्तों को प्रिमांडियूत्यूने अले प्रसुत किया जाएगा